हेलो फ्रेंड्स तो आपका एक बार फिट से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्सेल पर और मैं आपका दोस्त और होस्ट सीयम मुहित गुपता जैसा कि आप सबको पता है जैनकि कमपनी जेक्ट 2013 चैनल प्रॉविजिसंस आई और हम सबको पता है कि मैक्सिम कमपनिया जो वह जर्म यण कंपनिया ब्र tailored कंपनिय अंपनिया MSM या तो small companies हैं या medium companies हैं और उनके ऊपर heavy late fees और heavy penalty का जो डिपार्टम का गवर्मेंट ने प्रोविजन लगाया है जो फ्रोविजन लगाया है वह शे साल होगे अभी तक कोई रोल बेक का कोई उसमें ना तो कुछ हुआ है थोड़ी लिनियंसी तो आई है लेकिन उसमें ना तो कुछ रोल बैक हुआ और डिरेक्टर्स की इंडिविज्विज्व लिएबिलिटी है और प्रोपर उपर बहुत हैवी मॉनेटरी और साथ साथ नोन मॉनेटरी लिएबिलिटी है तो हमने सोचा कि इसके उपर एक वीडियो बनाए जाए जहां पर हम मेजर जो कॉम्प्लाइंस होते हैं प्राइबल इमिडिट कमणी के उपर वह हम डिसकस करें कि कौन-कौन से मेजर कॉम्प्लाइंस है अगर मेरे को लगता है कॉम्प्लाइंस होने चाहिए लेकिन कमपनी के साइज के कोडिं हो ने चाहिए बड़ी और इतना ज़्यादा नजर रख एगा ठाएगा तो कहीं ना कहीं वह बनाएंगे फिर वह दूसरे मोड विजनस की तरफ जाएंगे और देन गोर्मेंट कें इट में भी दा पोसिबिलिटी की गोर्मेंट कें उन दुसरे जो लोज हैं चाहिए वो एलल्पी हो पार्टनर्शिप हो फिर उसमें गोर्मेंट देर कैन भी सिट्वेशन की वहां पर भी स्टिक्नेस करें कॉम्प्लाइंस इसलिए हमने डिसाइड कि आज करेंगे तो मान लीजिए आपकी प्राइव लिम्टीट कमणी बन गई है तो सबसे पहला कॉम्प्लाइंस है आपको अपने रिजिस्टर्ड ओफिस के बाहर बोड लगाना है और इस बोड़ के अंदर कम्पनी की सारे कम्पनी की सारी डिटेल्स होनी चीए कम्पनी का काम सी नमबर अपने दी है दूसरा आपको कम्पनी का लटा है ताकि कमनी का ओफिशल यह आपका बन सके सील अपनी नहीं है चाहिए तो अब सिल मैंडेटरी नहीं रही तीसरा आपको within 30 days के अंदर company बनने के आपको अपनी पहली board of directors की meeting करनी होती है और उस board meeting में आपको auditor appoint करना है और बहुत सारे आपको फैसले लेने होते हैं वो कभी detail में बाद में analyze करेंगे कि first board meeting में क्या क्या करना होता है लेकिन basic चीज़े यह होती है कि आपको अपना MOA, AOA अडप्ट करना होता है डारेक्टर की qualification देखनी होती है और auditor को appoint करना होता है देन उसके बाद आपको share certificate issue करने होते हैं company बनने के 60 दिन के अंदर देखिए company बनी bank account खोलना है bank account खुलते ही आपको अपना application money डालना है bank में और फिर आपको share certificate issue करने है और जैसे ही आपके account के पैसा आजाए share certificate आपने issue कर दिये तो आपको commencement of business के लिए अपना application form फाइल करनी है और वो within 180 days आपका हो जाना चाहिए commencement का form देन उसके बाद आपको disclosure of interest directors का declare करना होता है private limited companies के अंदर छोटी companies के अंदर आपको वो disclosure ROC में फाइल नहीं करना होता है यह disclosure आपको mbp1 में लेना होता है देन उसके बाद यह आपको assure करना है कि आपकी private limited company में जहां minimum two directors हैं उन में से एक director resident in India हो resident in India का मतलब यह है कि वो इंडिया में more than 180 days के लिए previous year में अवलेबल हो previous year मतलब financial year जो मेरा चल रहा है 182 दिन से ज्यादा इंडिया में minimum एक director आपका रहना चाहिए यह mandatory requirement है हर प्रेश्डेंट डिरेक्टर आपका होना mandatory है देन रजिश्टर रजिश्टर आपको बहुत सारे रजिश्टर मेंटेन करने होते हैं जैसा रजिश्टर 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 होते हैं कोई चार्ज अगर आपकी कमनी प वेत्सक्राइब के लिए इसके लाबा कुछ और भी रिजिस्टर्स वगयारा के लिए तो यह रिजिस्टर्स जनली एक फैलेबल इसके लिए आप पाएंगे कि अप्लिकबल होते हैं लेकिन जोब हमने रिष्टर बेसिक डिकस के लिए वह हर किसी कंपनी वो चाये आपके कंपनी में इवन ऑपरेशन भी नहों जिरो पर आपकी प्रब्लीनिक गपनी हो तो भी आपको ए रिष्टर मेंटेंड करने हैं देन आपको इतनी भी आपकी board meetings होती हैं उन सब के आपको मिनित रखनी है आपने पास आप बॉर्ड मेटिंग पर आते हैं जो small companies हैं उनको साल में minimum 2 board meeting करनी है other than small companies को साल में 4 board meetings minimum करनी है 2 board meetings के बीच में 120 दिन से ज़ादा आपका gap नहीं होना चाहिए लेस्ट नोरीस गैए इसके बाद अगर आप नया डिरेक्टर पाइंट करना चाहते हैं तो आपको लिए खुन से टोफ टार रेक्टर सुर्ड एडिया स्वाइट वह धिरेक्टर का जो डीन है वह वेरिफाइड होना चाहिए और उसी से हर साल होना चाहिए डिया थी के वाइ डारेक्टर का दिन वेरिफाई हो रहा है आपको हर साल डारेक्टर का दिन वेरिफाई करना है इसके लावा आपको अपना रिजिस्टर्ड ओफिस वेरिफिकेशन भी करना है रिजिस्टर्ड ओफिस वेरिफिकेशन का मतलब यह है कि आपको अपने रिजिस्टर्ड ओफिस के के थरूं और एमेल डिपर झाता है और यूनिक मोबायल डंब रो 30 days के अंदर आपको डिया 12 फाइल करना है अधर वाइस आपके उपर लेट फीज लग जाएगी देन फर्स्ट अडिटर आपने पाइंट कर लिया फर्स बॉर्ड मिटिंग में सब्सिक्वेंट ओडिटर जो होते हैं वह एक अडिटर को आप मैस्मुम फाइव यह के लिए पाइंट कर सकते हैं नाओ वेटिंग ऑफ ओडिटर इन एवरी एजम इस नोट मेंडिटरी फर्स्मॉल प्राइंट लिए पाइंट किया एडिटी वन फाइल किया मैटर क्लोज पांच साल बाद आपको दोबारा कंसेडर करना है यह रिपाइंट करनी है यह चेंज करना है विदिं परिटेट ऑपांट में अगर आज अगर आजएंट आप निकालना चाहते हैं तो आप निकाल सकते हैं जरी दिर प्रोसीज़ को देन एग्यएम आपको 30 सितमबर से पहले हर साल की हो जानी चाहिए 21 दिन का clear notice आपको share orders को भीजना है तो मान लिज़े आप अपनी एजम की स्टाइप को भी रखते हैं तो minimum 8 सितंबर को आपको अपना notice release करना होता है और notice release करने से पहले आपके balance sheet, financial statement, director reports वगरा सब कुछ finalize होनी चाहिए Then, आपको हर साल ROC के returns file करनी होती है जिसमें minimum 2 return होती है एक AOC4 जिसमें आप accounts file करते हैं और एक MZT7 जिसमें आप अपनी annual return file करते हैं जिसमें आप list of shareholders and further details जो आपकी हैं वो आप disclose करते हैं तो ये सारे की सारे returns annual return आपको 60 दिन के अंदर AGM होने के 60 दिन के अंदर आपको annual return file करनी होती है form MZT7 के अंदर और company secretary से भी उसमें आपको consent लेनी होती है एक specific limit के बाद then directors report आपको form AOC4 annual general meeting होने के 30 days के अंदर file करनी होती हैं जिसमें directors report भी आप file करते हैं अपने signed financial statement भी आप file करते हैं अगर आप एक foreign company हैं तो आपको अपनी annual return आपको अपनी annual return within two months from the end of financial year means 31 माई से पहले आपको FC4 के अंदर file करनी होती है जिसमें आप साथ के साथ अपने audited accounts भी लगाते हैं तो यह कुछ exhaustive list of compliances हमने discuss की जो किसी भी private limited company के उपर या किसी भी small और medium size private limited company के उपर applicable होते हैं please do consider कि यह सारे के सारे compliances mandatory हैं और इनके उपर non compliance होने पर heavy penalty है तो अगर आप एक private limited company चला रहे हैं तो आप प्लीज सत्रक्ता के साथ सारे compliances कीजिए compliances की time पर कर देते हैं तो cost बहुत कम है लेकिन अगर delay हो जाता है तो late fish भी heavy है penalty prosecution भी वहाँ पर है mandatory है आप कमेंट केजिए अमर प्लाइब चिरोड के देंगे thank you दोस्तो